वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
Hello everyone, welcome to study for civil services. I am Ichha Mishra और ये वीडियो series चल रही है हमारी uppcs mains के लिए, जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उनकी। तो वो क्वेश्चंस जो मेंस में पूछे जाने की संभावना है और जो इम्पोर्टेंट टॉपिक्स हैं उनसे संबंधित हम कवर कर रहे हैं क्वेश्चंस को। ये क्वेश्चंस बाइलिंगुअल हैं, आप हिंदी मीडियम के हों या इंग्लिश मीडियम के, दोनों लोग ही इससे बेनिफिट ले सकते हैं। एंड इसको स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगी कि आप uppcs की कंप्लीट तैयारी करने के लिए pcs, ro, aro, beo के लिए हमारा क्रैश कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं और उसको ज्वाइन करके पूरी तैयारी करके आप सिलेक्शन ले सकते हैं। साथ में bpsc, ukpsc, HCS जैसे एग्जाम्स के लिए भी क्रैश कोर्सेज और पेड ग्रुप्स चलाए जा रहे हैं, तो आप इनको ज्वाइन कर कर लाभ प्राप्त कर सकते हैं। इनसे संबंधित अधिक जानकारी आपको गिवन नंबर्स पर मिल जाएगी। साथ ही हमारा फ्री टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना मत भूलिएगा, क्योंकि यहाँ पर चैनल से संबंधित जितने भी अपडेट्स हैं वो आपको टाइमली उपलब्ध होंगे, राइट। तो आइए अब हम देखते हैं आज का क्वेश्चन क्या है हमारा। आज का क्वेश्चन है, discuss the main reasons for the increased instances of avalanches in the Himalayan region, also suggest some measures to overcome the problem. हिमालयी क्षेत्र में हिमस्खलन की बढ़ती घटनाओं के मुख्य कारणों पर चर्चा कीजिए, साथ ही समस्या से निजात पाने के लिए कुछ उपायों का सुझाव दें। तो हम अपना इंट्रोडक्शन कैसे लिख सकते हैं? हम इंट्रोडक्शन में बता सकते हैं कि हिमस्खलन क्या है, एवलांचेस क्या है, ठीक है। उसके बाद मेन बॉडी में हमको बताना है रीजंस की इसके इंक्रीज्ड इंस्टेंसेस क्यों हुए हैं, बढ़ती घटनाएँ क्यों हुई हैं, इसके कारण क्या है। और उसके बाद हमारा दूसरा पार्ट क्या होगा जिसमें हमको इससे इसके मेजर्स बताने हैं इससे ओवरकम करने के, राइट। तो पहले हम अब बताएँगे इंट्रोडक्शन में कि हिमस्खलन है क्या, तो देख लेते हैं आइए। हिमस्खलन का तात्पर्य बर्फ और अन्य संबंधित मलबे जैसे कि चट्टान के टुकड़े, मृदा और वनस्पति के बड़े द्रव्यमान की तीव्र नीचे की ओर गति करने से है, ठीक है। हालिया आपदा प्रबंधन रिपोर्ट के अनुसार इस क्षेत्र में हिमस्खलन की ऐसी घटनाओं में वृद्धि हुई है। हिमालयी क्षेत्र लिखा है ना, तो हिमालयी क्षेत्र में ऐसी घटनाओं की वृद्धि हुई है। उदाहरण के लिए बताया गया है, उदाहरण क्या बताया गया है कि उत्तराखंड में साल 2021 में नंदा देवी चोटी के पास हिमस्खलन की घटना हुई थी। तो अगर हम कोई डेटा बता दें, कोई रिपोर्ट बता दें, कोई एग्जाम्पल बता दें, तो उससे हमारा जो आंसर है उसमें एक वैल्यू एडिशन हो जाता है। इसीलिए हमने यहाँ पर एक एग्जाम्पल दे दिया है। देखिए मैंने हिंदी में पढ़ दिया है, वही चीज़ यहाँ पर इंग्लिश में लिखी है तो मैं रिपीट नहीं कर रही हूँ, आप इसमें इंग्लिश में देख सकते हैं, राइट। तो इस तरह से हमारा ये एक अच्छा इंट्रोडक्शन हो जाएगा। उसके बाद हम देखते हैं, अब हमको बताने हैं रीजंस क्या हैं ऐसे इंसिडेंट्स के बढ़ने के। सबसे पहला क्या रीज़न बताएंगे, तो जब भी हमसे कोई रीज़न कुछ कॉज पूछा गया है तो जो सबसे इंपॉर्टेंट कॉज होगा उसको हम नंबर वन पे रखेंगे, ठीक है, पहले रखेंगे। ये नहीं कि जो सबसे इंपॉर्टेंट है उसको हम लास्ट में रखें, तो वो हमारा जो आंसर है वो उतना इफेक्टिव नहीं रह जाता है। तो इसको भी ध्यान रखिएगा। तो ग्लोबल वार्मिंग जो है यानी कि भूमंडलीय ऊष्मीकरण, ये एक इंपॉर्टेंट कारण है। इसके कारण क्या हो रहा है, जो टेम्परेचर है इसमें वृद्धि हो रही है, जिसके परिणाम स्वरूप हिमालयी क्षेत्र में पिछले जो 25 वर्षों में तापमान में सर्वाधिक वृद्धि देखी गई है और ये बर्फ के पिघलने और अधिक ऊंचाई पर स्थित जो हिमनद है उनकी अस्थिरता का प्रमुख कारण बन गए हैं, जिसकी वजह से हिमस्खलन की जो घटनाएं हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई हैं। उसके बाद दूसरा देखते हैं, दूसरा पॉइंट क्या दिया हुआ है, दूसरा रीज़न, बर्फ के पिघलने के लिए भारी हिमपात और तीव्र सौर विकिरण भी जिम्मेदार है। हैवी स्नोफॉल और इंटेंस सोलर रेडिएशन भी इसके लिए जिम्मेदार है। देन फिर क्या कहा गया है, इंफ्रास्ट्रक्चर का निर्माण यानी कि आधारभूत अवसंरचना का जो विकास हो रहा है, इसके कारण क्या हो रहा है, सुरंगें, राजमार्ग, रेलवे जैसे निर्माण परियोजनाओं के लिए डायनामाइट का उपयोग किया जा रहा है और परिणामतः जो चट्टानें हैं वो ढीली होती जा रही हैं और हिमस्खलन को बढ़ावा दे रही हैं। देन उसके बाद क्या रीज़न होगा, डिफॉरेस्टेशन और रिफॉरेस्टेशन यानी कि वनों की कटाई और पुनर्वनरोपण जो है, इसके कारण जो मृदा है वो अस्थिर हो जाती है और मृदा एवं जो पृथ्वी है इसकी सतह की सघनता भी, डेंसिटी जो होती है, कॉम्पैक्टनेस, वो भी प्रभावित होती है। परिणाम क्या होता है, हिमस्खलन, ठीक है। देन अब हमने ये इसके रीजंस बता दिए, उसके बाद हम सजेशंस बताएंगे। तो सजेशंस देख लेते हैं। पहला सजेशन क्या होगा, प्रत्यक्ष सुरक्षा संरचनाओं को संरक्षित किए जाने वाली संरचना के निकट बनाया जाना चाहिए। उदाहरण के लिए रेल पटरी या रेल राजमार्ग। अर्थात जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड किया जा रहा है इसके आसपास डायरेक्ट प्रोटेक्शन इंस्ट्रक्चर्स बनाए जाने चाहिए, जैसे कि रेल ट्रैक्स या हाईवेज बनाए जा रहे हैं तो इनके संरक्षण के लिए वहाँ पर कोई ना कोई स्ट्रक्चर्स बनाए जाने चाहिए। बड़े हिम संचय से पहले विस्फोटकों के साथ नियमित अंतराल पर छोटी बर्फ की स्लाइडों का योजनाबद्ध निस्तारण। अगर हम समय समय पर जो भी जो स्मॉल स्नो स्लाइड्स हैं उनको रिलीज करते रहें एक्सप्लोजिव्स के माध्यम से, तो लार्ज जो बर्फ़ का एक्यूमुलेशन होता है वो नहीं होगा, ठीक है, जो बड़ा हिम संचय हो जाता है वो नहीं होगा। तो एक ये सुझाव हो गया। फिर क्या है, बड़े भूकंपीय अंतराल वाले क्षेत्रों का मानचित्रण, यानी कि हम अगर ऐसे क्षेत्रों का मैपिंग कर लें तो भी हमारे लिए आसानी हो जाएगी। उसके बाद क्षेत्र के भूवैज्ञानिक अध्ययनों के आधार पर निर्विघ्न क्षेत्र स्थापित किया जाना चाहिए। उदाहरण के लिए संवेदनशील क्षेत्रों में वनों की कटाई, अवसंरचनात्मक परियोजनाओं की अनुमति नहीं दी जानी चाहिए। यानी कि जो भी सेंसिटिव जोन्स हैं वहाँ पर, जहाँ जियोलॉजिकल studies में बताया गया है कि जो भी सेंसिटिव जोन्स हैं उनको नो डिस्टर्बेंस जोन घोषित कर देना चाहिए। वहाँ पर ना डिफॉरेस्टेशन होना चाहिए, ना ही कोई इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट बिल्ड होना चाहिए। ठीक है, देखिए जैसे कि आपने रिसेंटली news में सुना होगा जोशीमठ, जोशीमठ में क्या हो रहा है, वहाँ पर सिंक हो रहा है, जो ज़मीन है वो सिंक होती जा रही है, धंसती जा रही है। और नाइनटीन सेवेंटीज़ में एक रिपोर्ट आई थी जिसमें कह दिया गया था ये क्षेत्र सही नहीं है डेवलप लोगों के रहने के लिए या फिर डेवलपमेंट कार्यों के लिए, राइट। लेकिन उसके बाद भी नाइनटीन सेवेंटीज़ की उस रिपोर्ट के बाद भी निरंतर काम चलता रहा और वर्तमान में क्या परिस्थिति उत्पन्न हो गई है कि वहाँ के जो लोग हैं उनको अपने मकान छोड़कर जाने पड़ रहे हैं। और एक रिपोर्ट और आई थी जिसमें शिमला के लिए भी ऐसी बात की गई थी कि शिमला में भी शायद ऐसी स्थितियाँ उत्पन्न हो सकती हैं। तो अगर हम लोग पहले से ही प्रिकॉशंस लेकर चलेंगे तो ऐसी स्थितियाँ उत्पन्न नहीं होंगी, राइट। तो हम ऐसे कुछ एग्जाम्पल्स भी मेंशन कर सकते हैं अगर क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट हो तो। उसके बाद ये हमने सजेशंस दे दिए। देन कंक्लूजन में हम क्या लिखेंगे, कंक्लूड हम करेंगे वर्तमान में वैज्ञानिक निश्चित रूप से हिमस्खलन की जो घटना है और स्थान की भविष्यवाणी करने में सक्षम नहीं है। हालांकि वे स्नोपैक, तापमान और वायु की स्थिति जैसे विभिन्न कारकों की जांच करके खतरे के स्तर का अनुमान लगा सकते हैं। एग्जैक्टली नहीं प्रेडिक्ट किया जा सकता है, लेकिन बाकी फैक्टर से कुछ ना कुछ अनुमान जरूर लगाया जा सकता है। इस प्रकार इससे उपरोक्त आपदा के प्रभावों को कम करने में मदद मिल सकती है, राइट। तो इस तरह से हम अपना कंक्लूजन लिख सकते हैं। और अगर आप देखिए तो अगर आपके पास कोई डेटा हो तो आप उसको मेंशन कर सकते हैं। जैसे जोशीमठ वाला जो इंसिडेंट है वो यहाँ पर नहीं आएगा क्योंकि वहाँ पर लैंड सिंकिंग की घटना है, लैंड स्लाइड वाला, एवलांचे वाला घटना नहीं है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर आपको एग्जाम्पल दे दिया, इसका मतलब ये नहीं कि आप यहाँ पर लिख लेंगे, वो डिफरेंट थोड़ा जोग्राफिकल फिनोमिना हो जाएगा, उसको हम यहाँ मेंशन नहीं करेंगे। लेकिन अगर कोई भी ऐसी news आती है जैसे उत्तराखंड वाला हमने मेंशन किया है यहाँ पर, और कोई भी डेटा आता है तो उसको आप अपने आंसर को एनहांस करने में, वैल्यू ऐड करने के लिए मेंशन कर सकते हैं। और एक चीज़ ट्राई किया करिए कि आप कोई भी नोट्स पढ़ रहे हैं, डेटा पढ़ रहे हैं, तो उनको आप नोट डाउन कर लिया करिए, और जब भी आप आंसर राइटिंग कीजिए और अगर आपको लग रहा है कि उसको ऐड किया जा सकता है तो उसको अपने आंसर में ऐड करने का प्रयास किया करिए, तभी आपकी हैबिट हो पाएगी अपने आंसर में डेटा और चीज़ों को लिखने की, राइट। और डेटा भी आपको लंबे समय तक याद रह सकेगा। तो ये हमने आज डिस्कस कर लिया है। जी एस वन के क्वेश्चन ही अभी हम डिस्कस कर रहे हैं। अगर कोई दूसरा पार्ट हम डिस्कस करेंगे तो मैं आपको बता दूंगी। फिलहाल ये जी एस वन का ही पोर्शन चल रहा है। अब हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको कोई डाउट या क्वेरी है तो आप पूछ सकते हैं। Thank you so much.